जिला यमुनानगर की एएनसी की टीम ने एक ऐसी कार्यवाही कर दिखाई जिसमें एक ऐसे आरोपी की गिरफ्तारी हुई है जो वास्तव में स्नैचर के साथ साथ नशा सप्लायर भी है। जी हाँ, बता देना चाहते हैं कि जगाधरी के जगाधरी के भारत सेवक नगर का रहने वाला 28 वर्षीय युवक हिमांशु, जो चार महीने पहले ही जमानत पर बाहर आया है और बाहर आते ही इसने जिला यमुनानगर के साथ साथ जगाधरी में नशा सप्लाई का काम जो है वो धड़ल्ले से चरम सीमा पर करना शुरू कर दिया। लेकिन बीती शाम जैसे ही एएनसी की टीम को सूचना मिलती है तो गुप्त सूचना के आधार पर वालिया जी की ओर से पूरी की पूरी टीम का गठन किया जाता है और उसके बाद अमादलपुर रोड से, जी हाँ अमादलपुर रोड जहां पर हिमांशु नशा सप्लाई करने की फिराक में घूम रहा था, वहीं पर टीम इसे धर दबोचती है और उसके बाद जिस एक्टिवा के ऊपर ये सवार होकर नशा सप्लाई करने की फिराक में अमादलपुर रोड जगाधरी पर घूम रहा था, उस एक्टिवा को भी एएनसी की टीम ने कार्यवाही के लिए अपनी कस्टडी में ले लिया है। तो दोस्तों, एक ऐसे स्नैचर और ऐसे सप्लायर की गिरफ्तारी हुई है जिसकी बदौलत बहुत से मासूम बच्चों का जो भविष्य था वो बर्बाद होने के कगार पर जो है वो लगा हुआ था। तो आप देख सकते हैं आज की हमारी जो युवा पीढ़ी है किस तरह से अपने जीवन की परवाह ना करते हुए साथ ही साथ मासूम और बेकसूर नौजवान पीढ़ी को, बच्चों को किस तरह से इस नशे की आदत डालने पर मजबूर कर रहे हैं। तो दोस्तों, एएनसी की टीम का उठाया ये जो कदम है, की ये जो कार्रवाई है, ये कहीं ना कहीं सराहनीय है कि जिस तरह से ये जिला यमुनानगर से अपराध और आपराधिक गतिविधियों को जड़ से खत्म करने में लगे हैं, इस तरह के नशा सप्लायरों को पकड़ने के प्रयास में दिन रात जुटे हैं। आने वाले समय में दोस्तों ऐसा लग रहा है कि जल्द ही जिला यमुनानगर नशा मुक्त और अपराध मुक्त हो जाएगा, क्योंकि यमुनानगर का तमाम पुलिस विभाग की जितनी टीमें हैं वो किस तरह से अपने कर्तव्यों को दिन रात गश्त पर चलते बखूबी से करते नजर आ रहे हैं। तो 12.55 ग्राम हेरोइन के केस में जगाधरी के भारत सेवक नगर के रहने वाले 28 वर्षीय हिमांशु की गिरफ्तारी हो चुकी है, जो स्नैचर के साथ साथ नशा सप्लाई का भी काम कर रहा था और नशा सप्लाई के साथ साथ ये नशे का सेवन भी कर रहा था। तो आप तस्वीरें इस समय की लगातार एएनसी से देख रहे हैं। दोस्तों, इस खबर को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें ताकि लोग जागरूक हो सकें और अपने आसपास किसी भी इस तरह के अपराध को होते देख रहे हैं तो उसकी सूचना पुलिस प्रशासन तक जरूर पहुंचाएं। तो एक बार सतनाम जी जो इस केस में आईओ हैं, कार्यवाही कर रहे हैं, पूरा तमाम मामला इनसे जरूर जानेंगे। सतनाम जी, क्या मामला सामने आया, किस आरोपी की गिरफ्तारी हुई है और किस केस में हुई है?
मैं कल कल एक पाँच दो हज़ार तेईस को हमें एक गुप्त सूचना मिली कि हिमांशु नाम का एक लड़का है जो भारत सेवा नगर में रहता है, वो स्मैक बेचने का बहुत दिनों से काम कर रहा है और आज भी वो अपने मोहल्ले के पास हम आदलपुर रोड पे खड़ा है स्कूटी के ऊपर। हमने अपनी टीम गठित करके वहाँ मौके पे पहुँचे। मौके पे जाके मुखबिर ने बताया कि ये वो आदमी है जिसको रंगे हाथों काबू कराया और वहाँ ड्यूटी मजिस्ट्रेट लाल सिंह को बुलाया, जिसकी तलाशी विधि अनुसार ली और जिसके खिलाफ से 12 ग्राम 12.55 ग्राम हीरोइन बरामद हुई। उसके बाद इसकी जो विधि अनुसार इसको गिरफ्तार करके अपने साथ ले आए और आगे कार्रवाई इससे जारी है। आज इसको पेश करेंगे, रिमांड लेंगे, देखेंगे इसकी जो भी बने। बाकी इसने जो ये हीरोइन बेचने का काम करा है, ये बहुत गलत किया है। ये पहले तीन चार महीने पहले चैन स्नैचिंग के मामले में बंद था, जिस उस पर आया था छुट के, और उसके बाद ही इसने ये आगे काम शुरू कर दिया, जो ये पीने का भी काम करता है और लड़ाई झगड़े भी बहुत करता है।
तो सर सिर्फ सने- जो स्मैक है, हेरोइन है, उसे सिर्फ सप्लाई करने का ही काम कर रहा था या उसका सेवन भी करता था?
और सेवन भी करता था।
सेवन भी।
हाँ।
और जिस एक्टिवा को आपने कस्टडी में लिया है, जो मौके पर जिसके ऊपर सवार होकर ये सप्लाई कर रहा था हेरोइन को, वास्तव में इसी की एक्टिवा है या किसी की मांग कर लेकर आया था?
ये तो तफ्तीश का विषय अभी इससे पूछ रहे हैं उसके बारे में, भी किसका अभी देखते हैं इसके तार कहाँ तक है, ये तफ्तीश का विषय है, पूछताछ कर रहे हैं।
तो इसके तार कहाँ तक जुड़े हुए हैं?
बाकी इसमें एसपी साहब के और हमारे ए एन सी इंचार्ज वाले साहब के सख्त निर्देश है कि ऐसे किसी भी आदमी को बख्शना नहीं है और इनके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई करनी है। इसकी अब यही देखना है कि तार इसके कहाँ तक जुड़े हुए हैं।
सर, पुरुषों के मुकाबले आज जो स्त्रियां हैं वो भी इस कारोबार को धड़ल्ले से मोहित हांडा के दिशा निर्देश अनुसार लंबे अरसे से जिला यमुनानगर में जो नशे के खिलाफ ये मुहिम चला जा, चलाई जा रही है, उसमें आप लोग भी आगे बढ़कर पुलिस का साथ दें ताकि आप लोगों के और पुलिस के प्रयास से जल्द ही जिला यमुनानगर को नशा मुक्त बनाया जा सके और जो मासूम बच्चे इसकी दलदल में फंसे हैं उनके जीवन को, उनके भविष्य को। जो जर्नलिस्ट मनप्रीत के साथ जिला यमुनानगर के एएनसी से मनदीप कौर की रिपोर्ट।